नमस्कार, मेरा नाम है रमन भारद्वाज। इस सेशन में आपका बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन। लगता है पाकिस्तान से एक और नया बांग्लादेश निकलने की तैयारी में है और उस बांग्लादेश का नाम होगा बलूचिस्तान। ये जो पीछे आप इमेज देख रहे हैं, द हिंदू का एक आर्टिकल है। पाकिस्तान में बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के द्वारा मल्टीपल ठिकानों पर टारगेट करते हुए हमले किए गए। द हिंदू समाचार पत्र यह कहता है कि 38 लोगों की जान चली गई इसमें। कुछ समाचार पत्र ये कहते हैं नहीं, 50 के आसपास लोग मारे गए। लेकिन बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी कहती है कि हमारी सुनो, हमने 102 तो पाकिस्तान के सैनिकों को ही मार दिया, इसके अलावा पुलिसकर्मियों को भी मारा है, इसके अलावा सैनिकों की और पुलिसकर्मियों की जो चौकियां थी उनकी कई चौकियों पर हमने अधिकार कर लिए, कुछ ब्रिजेस थे उन ब्रिजेस को भी उड़ा दिया गया है, और बसों में बैठकर या अन्य वाहनों से पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के जो भी लोग बलूचिस्तान में थे उनको रोका गया, रोककर उनकी आईडी को चेक किया गया और जो भी लोग जिनकी आइडेंटिटी पाकिस्तान के पंजाब प्रांत से रिलेटेड थी उन लोगों को वहीं पर मौके पर गोलियां मार दी गई। ऐसा बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के द्वारा किया गया। कुछ इमेजेस आप देखो, बड़ी संख्या में लोग विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। क्यों? कि हम पाकिस्तानी नहीं हैं, हम बलूचिस्तान के लोग हैं, हमारा एक अलग देश है बलूचिस्तान, और पाकिस्तान पर हमले इसलिए किए जा रहे हैं कि हमको आजाद करो। महिलाओं ने, बच्चों ने, युवाओं ने, बूढ़ों ने, सबने बड़ी संख्या में वहां पर आंदोलन किए। ये भी समाचार पत्र द हिंदू के अखबार से लिया गया है स्क्रीनशॉट। ये इमेजेस देखो, वहां जितने भी हाईवेज हैं, हाईवे, बहुत सारे हाईवेज को खराब कर दिया गया। इसके अलावा जो रेलवे लाइन थी उन रेलवे लाइन को उड़ा दिया गया, और जो वाहन थे स्पेशली पाकिस्तान के जो पंजाब प्रांत से रिलेटेड थे उन पर टारगेट करते हुए हमले किए गए। सवाल दिमाग में यह आता है कि बलूचिस्तान के लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं, और जैसा रिपोर्ट्स ये दावा कर रही हैं कि पाकिस्तान में बलूचिस्तान के लोगों के द्वारा अभी तक जो हमले किए गए हैं ये उनमें से अब तक का सबसे बड़ा हमला है। लेकिन ऐसा क्यों? एक इसके लिए बहुत अच्छी पंक्ति है कि बोया पेड़ बबूल का तो आम कहां से होए, और दुनिया के बहुत सारे देशों पर यह पंक्ति सटीक बैठती है। उन्हीं देशों में से एक देश पाकिस्तान भी है जो भारत के लिए बबूल के पेड़ बोता रहता है, और अंततः परिणाम अब उसके विपरीत ही आने वाला है, जैसा वर्ष 1971 में भी आया था कि 1971 में पूर्वी पाकिस्तान के लोगों पर, ऐसा ही रीजन यहां पर है। ये पूर्वी पाकिस्तान, ये पश्चिमी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान की सेना के द्वारा पूर्वी पाकिस्तान की आम जनता पर, बच्चों पर, महिलाओं पर, बूढ़ों पर, युवाओं पर अत्याचार किए गए। इन्होंने आंदोलन किया कि हम एक अलग देश हैं, हम पूर्वी पाकिस्तान नहीं, हम बांग्लादेश हैं। भारत ने थोड़ा सा सहयोग किया, बोले येलो सपोर्ट। और फिर 1971 में इस पूर्वी पाकिस्तान ने एक किलकारियां भरी, एक नए बच्चे का जन्म हुआ और वो बच्चा था बांग्लादेश। ऐसी ही किलकारियां भरने को एक नया और बच्चा तैयार है और वो है बलूचिस्तान। दरअसल कहानी क्या है थोड़ा सा आप समझना। ये पाकिस्तान का मैप है जिसके अलग अलग प्रांत हैं, पंजाब प्रांत, सिंध प्रांत, बलूचिस्तान प्रांत और अलग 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 क्षेत्र हैं। ये इन्होंने यहां पर इसको आजाद कश्मीर लिख रखा है, ये बहुत गलत है क्योंकि इसका नाम आजाद कश्मीर नहीं, इसका नाम है कश्मीर जो भारत का है। आजाद कश्मीर तो इसको कराना है जिस जिसको अभी हम पीओके बोलते हैं, जिसको पाकिस्तान ने ऑक्यूपाइड कर रखा है। खैर, हम बात कर रहे हैं कि बलूचिस्तान के लोग पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान की सेना के खिलाफ आंदोलन क्यों कर रहे हैं। वो क्यों कह रहे हैं कि हम पाकिस्तानी नहीं हैं, हम एक अलग देश हैं और हमारे देश का नाम है बलूचिस्तान। बलूचिस्तान का टोटल जो एरिया है वो पाकिस्तान के कुल एरिया का चौवालीस प्रतिशत है। मतलब बलूचिस्तान पाकिस्तान के सभी प्रांतों में क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा प्रांत है, लेकिन यहां की पॉपुलेशन कम है। यह क्षेत्र पेट्रोलियम के संसाधनों से भरा पड़ा है, प्राकृतिक संसाधनों से भरा पड़ा है, भले ही नेचुरल गैस हो, भले ही पेट्रोलियम का क्षेत्र हो, या इसके अलावा इसकी जो स्ट्रेटेजिक लोकेशन है वो भी बहुत अच्छी है, ग्वादर पोर्ट, उसके बारे में मैं अभी बात करूंगा। यहां के जो संसाधन है उन संसाधनों की लूट पाकिस्तान और चाइना दोनों मिलकर करते हैं। दोनों के द्वारा एक कॉरिडोर बनाया गया, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, जो काशगर से शुरू होता है इस जगह से, और ये रेड लाइन जो आप देख रहे हैं ये कॉरिडोर है, बनता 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 आता है ग्वादर पोर्ट तक। ग्वादर पोर्ट की एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन है जो अरब सागर के पास में है। ये जरा देखो, ये पाकिस्तान में, ये बलूचिस्तान वाला क्षेत्र यहां पर आता है ग्वादर पोर्ट। पाकिस्तान की सरकार के द्वारा इस ग्वादर पोर्ट को चीन की एक कंपनी को 40 साल के लिए लीज पर दे दिया गया कि जितना लूट सकते हो लूट लो 40 साल के लिए, खूब, सॉरी परसेंटेज नहीं, 40 वर्ष के लिए। पाकि चाइना के लिए इस क्षेत्र की इंपॉर्टेंस इसलिए है कि यहां इस हिस्से से बहुत ट्रेड होता है। इसको बोलते हैं होर्मुज ट्रीटी या होर्मुज जल संधि इसको बोलते हैं। इस क्षेत्र से बहुत व्यापार होता है, बहुत ट्रेड होता है और चाइना इस क्षेत्र में अपना प्रभाव चाहता है। हालांकि इसको काउंटर करने के लिए भारत ने यहां पर जो ईरान का एक पोर्ट है चाबहार पोर्ट, वहां पर अपनी उपस्थिति बढ़ाई है।
लेकिन चाइना की ये जो इंपॉर्टेंस है, तो चाइना और पाकिस्तान दोनों मिलकर इस क्षेत्र के जितने भी प्राकृतिक संसाधन हैं उनको लूटते हैं और पाकिस्तान मुख्य रूप से इन सारे संसाधनों को खर्च करता है पाकिस्तान में जो पंजाब प्रोविंस है वहां की तरक्की के लिए। पंजाब हमारे पास में भी है इतना सा, और बहुत बड़ा जो क्षेत्र है पंजाब वो पाकिस्तान के पास में भी है। पाकिस्तान के बाकी क्षेत्रों की तुलना में ये जो पंजाब वाला क्षेत्र है ये सबसे ज्यादा विकसित है। बलूचिस्तान के लोगों का यही कहना है कि संसाधन हमारे, क्षेत्र हमारा, पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्रोविंस, और हमारे ही लोगों की तरक्की के लिए आप इन संसाधनों को खर्च नहीं करते। और जब हम इस प्रकार की आवाज उठाते हैं तो आप हमको आतंकी संगठन घोषित कर देते हैं। यहां तक कि एक रिपोर्ट ये कहती है, जो ये समाचार पत्र है द हिंदू, इसमें छपा हुआ है, बिल्कुल बारीक है, मैं आपको समझा दूंगा। अगर आप मंगवाते हैं या फिर इसका ऑनलाइन कोई कोर्स वगैरह अगर परचेज करते हैं तो देख लेना। यहां पर जैसा लिखा हुआ है रिपोर्ट्स के हिसाब से कि वर्ष 2002 से लेकर और 2024 तक एक रिपोर्ट ये कहती है कि लगभग 2700-2800 लोग गुमशुदा हो गए, जिनकी तलाश है, कहां खो गए पता नहीं। एक वहां के जो लोग हैं वो ये कहते हैं कि नहीं, 2700 संख्या नहीं है, 7000 से ज्यादा लोग ऐसे हैं जो बलूचिस्तान को स्वतंत्र कराने के लिए किसी ना किसी मूवमेंट से जुड़े हुए थे। पाकिस्तान की आर्मी उनको उठा ले जाती है, उनको मार देती है और उनको दफना देती है। ये गुमशुदा 2002 से 24 तक हैं, इतनी बड़ी संख्या में, ये संख्या ज्यादा भी हो सकती है, लेकिन ये लोग मार दिए गए हैं। अब मार दिए गए, दबा दिए गए तो व्यक्ति कहां से मिलेगा? तो बलूचिस्तान के लोगों का यही कहना है कि जब हम इन संसाधनों की बात करते हैं, हम ये कहते हैं कि ये संसाधन हमारे ऊपर भी खर्च किए जाने चाहिए, तो आप हमको आतंकी संगठन घोषित कर देते हैं और हमारे लोगों को उठा लिया जाता है और उनको मार दिया जाता है। हमारे खिलाफ आतंकी संगठन बनाकर, और अमेरिका के द्वारा भी हालांकि बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी को एक आतंकी संगठन घोषित किया हुआ है, लेकिन बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने वो अपने आप को आतंकी संगठन नहीं मानते, और बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने पाकिस्तान में अब तक का ये सबसे बड़ा अटैक किया है। अब वो पाकिस्तान की जो सरकार है उसको ये समझ में नहीं आ रहा है कि इनका मुकाबला कैसे किया जाए। चारों तरफ से घेर रखा है, उनके खिलाफ ऑपरेशन भी चलाए जा रहे हैं, उसके बावजूद उनके पास में इतने संसाधन कहां से आ रहे हैं, वो किस प्रकार से इतने ट्रेंड हैं कि पाकिस्तान की फौज का मुकाबला कर रहे हैं। तो फिर से एक लाइन पाकिस्तान के लिए कि बोया पेड़ बबूल का तो आम कहां से होए। और पाकिस्तान अगर इधर कोई मूवमेंट चला सकता है तो भारत के प्रधानमंत्री ने, आपको ध्यान है तो पहले के कुछ स्वतंत्रता दिवस पर लाल किले पर झंडा फहराते हैं, कुछ बात भी कहते हैं। नरेंद्र मोदी ने किसी एक वक्तव्य में, शायद पिछला या उससे पिछले वक्तव्य में लाल किले से कहा था कि बलूचिस्तान के लोग अपनी स्वतंत्रता के लिए संघर्ष कर रहे हैं, कुछ इस प्रकार का उन्होंने कहा था, मतलब एक इशारा किया था कि बलूचिस्तान के लोगों हम तुम्हारे साथ हैं। तो समझदार लोग समझ सकते हैं बाकी चीजों को। कुछ रह गया इस वीडियो में।
ये स्पेशली उसका मैप है पाकिस्तान के बलूचिस्तान का, और खूब लूट रहा है पाकिस्तान इसको, लेकिन बहुत लोग हैं जो इसको सपोर्ट भी करते हैं इनकी फ्रीडम की इस मूवमेंट को। और बलूचिस्तान भारत का, यहाँ के जो लोग हैं इनके मन में भारत के लिए सॉफ्ट कॉर्नर है। अगर कल को बलूचिस्तान एक स्वतंत्र राष्ट्र बनता है तो यहाँ की पॉलिटिक्स पूरे तरीके से चेंज हो जाएगी। कैसे? बलूचिस्तान के लोगों की जो संस्कृति है वो अफगानिस्तान, ईरान और पाकिस्तान के लोगों की संस्कृति से कुछ भिन्न है, अलग है, बिल्कुल सेम नहीं है। बलूचिस्तान भारत का फेवर करता है। अब हालांकि आगे जाकर क्या हो क्या नहीं पता नहीं, क्योंकि जब बांग्लादेश बना था तो ये भी भारत को फेवर करता था। आज वहां पर जो अल्पसंख्यक हैं, भले ही हिंदू हैं, जैन हैं, बौद्ध हैं, ईसाई हैं, तो उनकी क्या स्थिति हो रही है भविष्य के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन अगर फ्रीडम मूवमेंट को भारत सपोर्ट करता है तो भारत की सीधी कनेक्टिविटी हो जाएगी बलूचिस्तान के थ्रू अफगानिस्तान तक, बलूचिस्तान के थ्रू ईरान तक। अभी पाकिस्तान यहां पर दिक्कत पैदा करता है, ब्रेकर क्रिएट करता है, ये प्रॉब्लम हट जाएगी अगर बलूचिस्तान एक अलग से राष्ट्र बनता है। अगर ये राष्ट्र बनता है तो इस बलूचिस्तान के माध्यम से पाकिस्तान को भी बैलेंस किया जा सकता है और ले दे के फिर पाकिस्तान छोटा सा हो जाएगा, जैसे रोटी के चार टुकड़े हो जाते हैं। खैर, इस वीडियो में इतना ही। Thank you, जय हिंद।